बिरंग जीवन के मेरे तुल प्राण हो का सू हे गाईज विल्कम बैक टू मैं चैनल राधा राजुनसी ब्लोग और आपका मैं चैनल पर बहुत स्वागत है तो अपने पिछले ब्लोग नहीं देखा तो देख लिए हम लोग बरसाना गये थे और बरसाना से फिर जा रहे थे हम वरिंदा बन तो बरसाना से जो वरिंदा बन है काफी दूर है बहुत जादा दूर है तो सबसे पहले तो हम लोग यहां जा रहे थे जो बरसाना का है इस ट करने का मनी नहीं हो रहा था हम लोग और बहुत जगह घुम सकते थे बट वहीं पर हम लोग दो तीन घंटे भी था है लाड़ी जी के मंदिर में तो बहुत अच्छा सुकून मिल रहा था यहां पर हम लोग आगे बसी स्टेंड और यह जो माला है न हम सोचे की खोल के रख दे क्योंकि पैड लगेगा तो सही बात नहीं है और यहां पर ममी पूल रही थी पैनी थी माला तो ज्यादा संदर लग रही थी खोल क्यों दी हम बोले ममी उसमें से टूट टूट के गिर रहा है इसलिए इसलिए अब हम लोग यहां पर आए हुए हैं बसाना से आचुके हैं हैं अब हम लोग जा रहे हैं व्रिंदा बरसाना से हम यहां रुखे हैं वह तो बहुत प्राउबलम होगा था यह स्टेरिंग आटो में थोड़ा तो प्राउबलम होता है बट कोई बात नहीं तो यहां से अंग निकले व्रिंदा बन के लिए और देख सकते हैं मेरो वरिंदावन पहुँच चुके थे और बहुत ज्यादा खुशी हो रहा था कि बरसाना से हम वरिंदावन भी आ गए और सेकेन्ट डे हम लोग आये थे इतना टाइम नहीं था कि रूख के हम देख सके क्योंकि हम लोगों को अभी टाइम हो गया था तीन साइध बज रहा था और आज ही ट्रेन भी था हम लोगों को रात में और बहुत कुछ अभी गुमना था तो हम लोग यहीं से दर्सन किये क्योंकि दर्सन करना जरूरी और हम दर्सन कर लिए यहीं से तो बहुत अच्छा लग रहा था देख सकते हैं इतनी बड़ी प्रतिमा है ना कि दंग रहे गए हम देखके सच में देखते रहे गए तो यहां लिखा हुआ था स्री बैशनो देवी धाम बट यह बस आ गया तो रिकॉर्ड नहीं हो पाया देख सकते हैं तो बहुत अच्छा लगा देख सकते हैं आप लोगी दर्सन कर लिजिए मातारानी का और मातारानी सब का बहला करें पीछे से मेरा भी बहला कर दे फिर आ गए हम लोग इधर देख सकते हैं इतना सुंदर सुंदर मंदीर है नहीं हम सो गईज पहुंचके ब्रिंदा बन दुर्दा मा का विसाल प्रतिमा देखके दिल प्रशन में हो गया सचमें बहुत अच्छा लगा और अब देखते हैं वह आपको देखने मिलेगा अपर मंदीर में का में यह क्या होता है मैं सायर नहीं सेर कर पाने कुछ भी बर जितना वह पाया हम जरूर आप लोगों के सा सेयर करेंगे और जासे एक मंदिर में कहे थी कि डेकाँ करके आप लोगों से शयर نہیں किये क्योंकि नहीं कर पाय दर्संभ करने भीवी रहे आपको दिखाते हैं यमुना जी मतलब इतनी ज्यादा प्यारी चलिए पहली बार हम देख रहे हैं तो चलिए आपको दिखाते हैं आप लोग कहानी में सुने होंगे कि जब कृष्णी का जनम हुआ था और उनको जब नंद जी पार करा रहे थे तो पूरा यमुना जी उपर तक आ गए थी जिसके वज़ा से मतलब सब लोग सोच रहते हैं तुफान आ गया यह हो गया और वह पाऊं चुने के लिए बस लिए बस चृष्णी का पाऊं चुने के लिए वह फूरा उपर तक आई थी और पाऊं चुने के बाद पूरा नीचे चली गए थी तो यहीं हैं यमुना जी वो और यहां पे ना यमुना के प्रवाह क्या जाता है और इतना हावा था फिर लिए न तो फिर इधरी रह गया था तो फिर बाद में सीवानी मुम्मी देख सकते हैं फिर सुटाइब तो दरीकर लिए रहा था तूज सुटता है कि हम लोग यहां यमना जी के पास भी दर्सन कर लिए क्योंकि यहीं से फिर हम लोगों को जाना था तो इसलिए यहां पर हम लोग आ गए और भगवान जी मतलब यमना जी का दर्सन किये प्रणाम किये बहुत अच्छा लगा तो यहाँ पे इधर ही रह गया था पानी के धार से तो फिर सीवानी उधर कर दी थी और सीवानी का फ्रॉक यहाँ गिला हो रहा था तो हम देखर बोल रहे ही रहे थे यहाँ कि संभाल के करो भीग जाएगा पूरा अभी बहुत देर तक घुमना है तो देख सकते हैं यहाँ दिया जल ही रहा था इतना हवा में भी फिर यहाँ पे हम सोचे हम प्रणाम वेगरे नहीं किये हैं तो गये पानी के अंदर थोड़ा सा पूरा पानी के अंदर नहीं गयते क्योंकि मेरे को इसलिए हम लोग नहीं कर पाएं यहाँ पे और थोड़ा दर्सन करके प्रणाम वेगरे करके चले गाते हैं तो आप 10,000 राधा रामन जी के मंदिर हम लोग आए तो पता चला कि अभी मंदिर खुलने में बहुत टाइम है मतलब अभी डेढ़ घंटे लेट हैं और पता हम लोग को नीधिवन जाने का बहुत मनता बट टाइम के वज़े से हम लोग सोच रहे थे कि नहीं नीधिवन नहीं जा पाएंगे बट काना जी जो चाहते है न वो हो के रहता है डेड़ गंटे टाइम था ये खुलने में तब तक हम लोग राधा वललब जी भी घू चली देखते हैं तो नीधिवन में जाते हैं मतलब सच में ऐसा महसूस होगा ना कि चारो तरफ राधा कृष्ण जी है और एक बात यहां के लोगों की बहुत गलत है यहां की लोगों की नहीं जो घूमने जाते हैं तो प्लीज कुछ तोड़ा मत करिए ये सब अभी फिलहा सब लगाया गया है पहले अंदर भी जा सकते थे गहाते हैं तो यह सब तोड़ के घर ले जाते थे तो यह सब तोड़ के घर ले जाने की जरूरत नहीं है यह सब चीजों की, क्योंकि यह कोई चीज समान या सिर्फ पौधा नहीं है इसमें मतलब हर एक जो निदिवन में है न हर एक पेड़ में भगवान का वास है, तो प्लीज ऐसा मत किया करे या तोड़ा मत करे या आप दरसन करिया टच करिये आप उसको महसूस करिए बट तोड़ा मत करिए तोड़ के घर मत ले जाया करिए तो हम यहां मतलब हर एक देख सकते हैं यहां पर जितने भी थे न हम बस महसूस कर रहे थे और सच में कह रहे हैं महसूस हो रहा था यह जी कि राधा जी और कृष्ण जी यहीं कहीं है और सच में हम बस यह करते हैं प्लीज सामने आजाए ने काना जी प्लीज सामने आजाए यह में को दरसन करना है मतलब मन में पागलो जैसा ये चल रहा था, continue मेरे मन में, कहीं तो दिख जाएंगे कानहा जी, कहीं तो दिख जाएंगे, या था कि हम होटल में भी थे न, तो हम बाहर निकल रहे थे जब रात में, तो ऐसा लग रहा था कहीं कानहा जी दीख जाते कास, ऐसा महसूस हो रहा था फिर मन में आरे तो हम पागल हो रहे हैं क्या नहीं नहीं ऐसा बहुत सच में मतलब यहाँ पर जो लोग रह रहे है ना बहुत लखी है और यहाँ पर हम वहीं देख रहा है था कहीं तो कृष्ण जी दिख जाए अभी एक बार तो दर्सन दे देजी अपनी राधा को मेरा भी या क्या है नहीं पता बट मेरे को चाहिए मेरे सामने काना जी फिर यह हम आना जाता है इस तरीके से घर बनाने का कुछ है जो मेरे को पूरे तरीके से नहीं पता तो इसलिए हम आपको वीडियो में नहीं बता पाएंगे तो वहीं यहां पे सीवानी ऐसे घर बना रही थी तो हम थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लिए और इस बारे मेरे को पूरा नहीं पता और हम बनाए भी नहीं थे क्योंकि जनकारी नहीं था मेरे को क्या है क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है जनकाली लेके जाएंगे नेक्स टाइम तो जरूर हम भी बनाएंगे और ऐसा करेंगे बहुत लोग बना रहे थे तो यहां सीवानी का मन हो रहा था तो वो भी जाके इस तरीके से बनाई अपने हिसाब से बना लेता है इंसान देख सकते हैं कितने लोग बनाए हुए थे बड होगी नहीं करता हुए इस तरीके से और थोड़ा सा अपने साथ भी ले लिए थे क्योंकि सब जगह भूल जा रहे थे कि हम कैसे लें रिकॉर्ड कैसे करें तो इसलिए यहां पर सचे कि थोड़ा सा ले लेते हैं हमारे साथ भी तो एक हम आगे राधा रमन जी में और यहां भी हम लोग 2-3 गंटे भी ताये थें जादा ही पुरा स्टोरी क्या हुगा वो सब हम आपको कभी और किसी वीडियो में बताएंगे बट और कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किये मतलब एक मन मुहा जाता है वो हो गया था तो बस यही लास्ट हम विरिंदावन में रिकॉर्ड क यहीदे